ओके, तो क्या लिखा है इस Question में, देखो, A cart of mass m is at rest on a frictionless horizontal surface and a pendulum bob of mass m hangs on from the roof of the cart. तो ये जो है ना, इसका मास, ये bob है जो कि एक रस्से से लटक रहा है m, और ये एक कार्ट है जिसका मास दिया हुआ है m, ठीक है। अब ये जो है ना एक frictionless surface के ऊपर रखा हुआ है, ये यहाँ लिखा हुआ है, थोड़ा दिख नहीं रहा ये, ये frictionless horizontal surface, ठीक है। तो मतलब कार, सॉरी, जो कार्ट प्लस bob को अगर मैं एक सिस्टम मान लूँ तो उस सिस्टम पे horizontal डायरेक्शन में कोई फोर्स है नहीं, क्योंकि चक्के और surface के बीच में कोई फ्रिक्शन विक्शन है नहीं। तो ले दे के मैं क्या बोलूँगा कि भैया इस सिस्टम का center of mass वहीं पे रहेगा जहाँ पर है। कौन से डायरेक्शन में? एक्स डायरेक्शन में। वाई डायरेक्शन में तो ऑब्वियसली भाई चेंज होगा, क्योंकि वाई डायरेक्शन में आगे क्या लिखा है बताता हूँ मैं, देखो क्या लिखा है। String breaks, bob falls on the floor, makes several collisions on the floor and finally lands up in a small slot made of, made in the floor. तो ये जो गाड़ी है, जो कार्ट है, उसके फ्लोर में यहाँ पर एक क्या है, आ, एक छोटा सा गड्ढा है, तो इसमें ये बॉल जाके फाइनली ऐसे गिर जा रही है। मतलब ये पहले नीचे गिरी होगी, फिर टप्पा टप्पा खाते खाते यहाँ गिर गई होगी, ऐसा कुछ Question में बोल रहा है। तो भाई वाई डायरेक्शन में तो भाई आ, इस ये मास नीचे आ रहा है, है ना, तो वाई डायरेक्शन में बात नहीं करूँगा, एक्स डायरेक्शन में मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सटर्नल फोर्स है नहीं। वाई डायरेक्शन में तो भाई ग्रेविटी वगैरह है ही, ठीक है ना। आगे बात करें, the horizontal distance between the string and the slot is L. ये जो डिस्टेंस है ना, ये bob से लेकर यहाँ तक का horizontal डिस्टेंस, जो होल है वहाँ तक का, वो डिस्टेंस हमें दिया हुआ है capital L. Find the displacement of the cart during the process. तो कार्ट का डिस्प्लेसमेंट पूछा हुआ है। अभी देखो भाई, पहले कॉमन सेंस लगाओ, कार्ट के रिस्पेक्ट में बॉल थोड़ी सी राइट साइड जा रही है, है ना, तो जितनी बॉल कार्ट के रिस्पेक्ट में राइट साइड जा रही है उतनी एक्चुअल में बॉल नहीं जा रही होगी, है ना, क्योंकि अपने को क्या दिया हुआ है, displacement of ball with respect to cart is equal to plus L. Plus का मतलब राइट साइड, एल का मतलब उसका डिस्प्लेसमेंट। अपने को ये दिया हुआ है, रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है, है ना। तो मैं इसको लिख सकता हूँ S B minus S C is equal to L. अब हमें Question में क्या पूछा है, एस सी पूछा है, what is the displacement of the cart, है ना। तो एक तो हो गई ये वाली इक्वेशन। दूसरी इक्वेशन मैं कहाँ से बना सकता हूँ भाई, एक्स डायरेक्शन में कोई displacement of centre of mass तो है नहीं, तो एक्स डायरेक्शन में displacement of centre of mass का ज़ीरो होने का मतलब क्या हुआ कि m1 one into S one यानी कि displacement of the ball plus m two जो कि है capital M into S two यानी कि displacement of the cart is equal to zero. Centre of mass का डिस्प्लेसमेंट एक्स डायरेक्शन में ज़ीरो है, उससे ये इक्वेशन बनती है। अब भाई चाहो तो उसको m और m नीचे डिवाइड कर लो, उसके बाद इन दोनों जो को ले जाके यहाँ पर ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर दो तो भी वही आएगा। तो मैं इसको अवॉइड कर रहा हूँ। तो ये इक्वेशन नंबर वन है, इक्वेशन नंबर टू है, और कुछ बचा है नहीं क्वेश्चन में, सही बताऊँ तो बस इतना ही करना है इसमें। अब इक्वेशन के बाद बची मैथ्स, तो क्या करोगे, क्या निकालना है, एस सी निकालना है। तो इस इक्वेशन में से मैं एस बी की वैल्यू क्या रख सकता हूँ, L प्लस एस सी रख सकता हूँ। कहाँ पर, यहाँ पर, तो रख देते हैं। M into S B, S B की वैल्यू इस इक्वेशन से क्या आ जाएगी, L plus S C plus capital L capital M into S C is equal to zero. इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, S C is equal to minus M L divided by M plus M. कर सकते हो सॉल्व, एकदम सिंपल है। अब देखो भाई, तो इसका आंसर क्या हो गया, minus M L by M plus M. अब देखो ये माइनस साइन का क्या मतलब है, माइनस साइन का मतलब है कि displacement of the cart is along negative X direction, ठीक है ना। क्योंकि भैया जब मैंने यहाँ पर प्लस एल लिखा हुआ है, displacement of ball with respect to cart, तो भाई गड्ढा कहाँ पर है, राइट साइड में है ना, तो राइट साइड को मैंने पॉजिटिव माना है, ठीक है ना, तभी मैंने यहाँ पर प्लस एल लिखा है। तो जब मैंने राइट साइड को प्लस एल माना है तो अगर फाइनली रिजल्ट मेरा नेगेटिव आ रहा है तो डिस्प्लेसमेंट ऑफ कार्ट क्या हुआ, माइनस एक्स डायरेक्शन में, यानी कि इस डायरेक्शन में, ठीक है ना। तो और अब आंसर में क्या दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है, तो उससे कंफ्यूज नहीं होना है। उसमें आंसर में बेसिकली डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड दिया हुआ है, पर अपना जो ये माइनस साइन आया वो क्या है, वो उसका डायरेक्शन दिखा रहा है। तो I hope this is clear, thank you.